Hello friends, welcome to the Studio Kitchen. Hope you all are good and safe. Friends, आज हमारे किचन में बन रहा है bathua का raita। बथुआ एक हरी सब्ज़ी है फ्रेंड्स, इसे सरसों के साग में भी यूज़ किया जाता है और इसका रायता भी बनता है। रायता काफ़ी टेस्टी होता है फ्रेंड्स इसका, तो आज हम वही बनाने वाले हैं। तो इसकी पत्तियां हम चुन लेंगे, जिस तरह से हम मेथी को साफ़ करते हैं उसी तरह से सिर्फ इसकी पत्तियां हम निकाल लेंगे। सर्दियों में मिलने वाला बथुआ काफ़ी लाभकारी है, गुणकारी है फ्रेंड्स। इसे अपने डाइट में इंक्लूड करना बहुत ज़रूरी है और ऐसे टाइम पे जब कोरोना वायरस ओमिक्रॉन के रूप में फिर से दस्तक दे रहा है तो हमें Immunity बढ़ाने के लिए हरी सब्जियों का सेवन कोई ना कोई रूप में ज़रूर करना चाहिए। बथुआ अमाइनो एसिड्स में रिच है, plus calcium, potassium, magnesium, vitamin A इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है friends, plus vitamin C, iron, तो इसमें बहुत सारे गुण हैं। इसे आप किसी न किसी रूप में अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड कीजिएगा। और रायता एक बहुत अच्छा तरीका है जिसकी वजह से हम दही भी खा लेंगे और बथुए के बेनिफिट्स भी हमें मिल जाएंगे, तो ये टू इन वन काम करेगा। बथुए की पत्तियां साफ़ हो गई हैं, अब इसे हमें साफ़ पानी से धो लेना है फ्रेंड्स। मैंने इसे धो लिया है और इसमें एक ग्लास जितना, एक छोटे ग्लास जितना पानी डाल दिया है। इसे हम पका लेंगे गैस में और बथुए की पत्तियों को हमें अच्छे से कुक कर लेना है। जैसे ही पत्तियां पकेंगी ये श्रिंक हो जाएंगी, साथ ही इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। इसे हम खुली आंच में ही पकाएंगे फ्रेंड्स, ढककर नहीं पकाएंगे। बीच-बीच में इसे हमें मिक्स भी कर लेना है ताकि पत्तियां अच्छी तरह से पक जाएं। अब आप देखिएगा ये कैसे श्रिंक हो रहा है धीरे-धीरे, जैसे जैसे पक रहा है ये श्रिंक होता जा रहा है। 20 से 30 सेकंड इसे मीडियम फ्लेम पे मैं कुक कर लूँगी और, और फिर मैं फ्लेम ऑफ कर दूँगी फ्रेंड्स। ये कुक हो चुका है हमारा बथुआ। अब इसे हमें स्ट्रेन कर लेना है किसी छलनी में। तो नीचे एक बर्तन रख लेंगे ताकि बथुए का जो पानी है वो वेस्ट ना हो, और उसके ऊपर छलनी रख के हम बथुए को स्ट्रेन कर लेंगे फ्रेंड्स। इस पानी को आप बिल्कुल फेंकिएगा नहीं, इसे आप आटा गूंद सकते हैं या दाल अगर उबाल रहे हैं दाल में डाल सकते हैं, कढ़ी में डाल सकते हैं, चावल पका सकते हैं, ताकि इसके बेनिफिट्स बर्बाद ना हो। मैंने इससे आटा गूंद लिया था फ्रेंड्स, इसे मैं साइड कर दूंगी। और जो पालक सॉरी बथुआ है इसे हमें थोड़ा सा ठंडा होने देना है, तब हम इसे ग्राइंड करेंगे। थोड़ी देर इसे ठंडा होने के लिए छलनी में छोड़ देते हैं फ्रेंड्स।
पानी को अलग रख देंगे और स्ट्रेनर को किसी दूसरे बर्तन के ऊपर रख लेते हैं। बथुए के रायते में हमें चाहिए भुना jeera powder. तो मेरा jeera powder ख़त्म हो गया था तो मैंने सोचा अभी फटाफट से पीस लेते हैं। तो मैं जीरे को भून लिया है और इसे ग्राइंड कर लूँगी। तो इस तरह से आप jeera powder आसानी से घर में बना सकते हैं फ्रेंड्स। कोई डिफ़िकल्ट काम नहीं है ये। खाली आपको हल्का हल्का जीरे को रोस्ट कर लेना है, उसका मॉइस्चर निकालना है और थोड़ा सा ठंडा होने पे उसे पीस लेंगे और रेडी है हमारा jeera powder. जीरे पाउडर को एक एयर टाइट कंटेनर में आप रख के स्टोर कर सकते हैं और इसी जार में हम पीस लेंगे बथुए को। बथुए को थोड़ा थोड़ा मैं चॉप कर लूँगी फ्रेंड्स, ताकि ये आसानी से पिस जाए। साथ ही इसके मैं एक हरी मिर्च भी पीस लूँगी। अब इसका पेस्ट बना के रेडी करते हैं फ्रेंड्स। साथ ही हमें लेनी है 400 से 500 ग्राम दही और उसे अच्छे से फेंट लेना है हमें। तो ये दही मैंने घर की जमाई यूज़ की है, फेंट ली है। इसमें ऐड कर देंगे हम बथुए का पेस्ट जो हमने बनाया है। सारा पेस्ट हम डाल देंगे इसमें। थोड़ा सा पानी मिला के भी इसे यूज़ कर लेंगे ताकि जो बचा हुआ पेस्ट ग्राइंडर में चिपका है वो भी यूज़ हो जाए। और अच्छे से इसे हमें मिक्स करना है। आप देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है हमारी दही में, एकदम से ग्रीन हरा भरा रायता बन गया हमारा। अब इसमें हमें ऐड करना है एक टीस्पून jeera powder जो अभी बनाया हमने, एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा काला नमक आधा टीस्पून जितना ऐड करेंगे। तो नमक आप स्वाद अनुसार बैलेंस कर लीजिएगा फ्रेंड्स। थोड़ा सा हमें काला नमक भी यूज़ करना है और थोड़ा सा दूसरा नमक। थोड़ा सा पानी हम जार में डाल के जो बचा हुआ पेस्ट है उसे बर्बाद नहीं होने देंगे, दही में ही मिक्स कर लेंगे। अब इसकी tempering बाकी है फ्रेंड्स। रायता हमारा रेडी है। इसमें एक तड़का की ज़रूरत है ऊपर से। तड़के के लिए मैंने यूज़ किया है सरसों का तेल, आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। पैन गरम है तो तेल मेरा गरम हो गया फ्रेंड्स, तो हम फ्लेम ऑफ कर देंगे, नहीं तो हमारा तड़का जल जाएगा। थोड़ा इसे कूल डाउन हो देंगे, फिर इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून जितना सरसों यानी कि राई के दाने और एक टीस्पून जीरा ऐड करेंगे, साथ ही पिंच ऑफ हींग ऐड कर देंगे फ्रेंड्स। और एक लाल मिर्च के टुकड़े मैंने कर लिए हैं, उसके दो तीन टुकड़े करके आप डाल सकते हैं, इससे भी अच्छा फ्लेवर आएगा। और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। अब फ्लेम मैंने वापस ऑन की है, नहीं तो हमारा तेल पूरा ही ठंडा हो चुका है। थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च ऐड की और उसे थोड़ा सा हीट किया और गैस ऑफ कर दी। अब इस गर्मा गर्म तड़के को ऐड करना है हमें अपने रायते में और रेडी हो गया हमारा bathua ka raita with final tempering. बहुत ही टेस्टी रायता होता है फ्रेंड्स ये, साथ ही इसमें काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं।
इसको गार्निश कर सकते हैं आप थोड़ी सी boondi से भी। तो रेडी है हमारा बथुए का टेस्टी रायता सर्व होने के लिए। सजा लेंगे हम थोड़े से हरे धनिए की पत्तियों के साथ और थोड़ी सी boondi के साथ। आज हमारे यहाँ बना है उड़द दाल की खिचड़ी, क्योंकि माघ के महीने में हमारे यहाँ बनती है काली दाल की खिचड़ी। तो मैंने इसीलिए आज बथुए का रायता बनाया ताकि खिचड़ी के साथ अच्छा सा कॉम्बिनेशन हो जाए। तो अब हम एंजॉय करेंगे बथुए का रायता और खिचड़ी। आप भी बनाइएगा फ्रेंड्स इस रायते को और बताइएगा कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। Till then thank you for watching my video. Please do like, share and subscribe my channel and hit the bell icon for further notification from my channel. Thank you friends.